इतिहास में, भारतीय संस्कृति में ऐसे बहुत सारे लोग हुए हैं जिन्होंने अपने कर्म से और अपने विचारों से इस सभ्यता को, इस मानवता को प्रभावित भी किया है और उसको एक प्रेरणा भी दी है। ऐसे ही एक महामानव पंडित मदन मोहन मालवीय, जिनको हम आज भी याद करते हैं इस संदर्भ में कि उन्होंने समाज के लिए और देश के लिए बहुत कुछ ऐसा किया जो आज भी अविस्मरणीय है, आज भी चिंतनीय है और आज भी हमको प्रेरणा देता रहता है। तो ये आज हमारी बातचीत का संदर्भ है। हमारे साथ हैं Dr. Suresh Chandra Sharma जी, जो विचारक हैं, चिंतक हैं, लेखक हैं और एक जागरूक नागरिक के तौर पर चीज़ों को बड़ी बारीकी से देखते हैं। शर्मा जी, आज आपका हमारे इस कार्यक्रम में स्वागत है, नमस्कार। मैं यही जानना चाहूँगा कि जो पंडित मदन मोहन मालवीय साहब के जो प्रारंभिक जीवन, उनका परिवार, उनकी शिक्षा और उनकी जो कार्य रहे शुरुआत के, तो उन पर थोड़ा सा प्रकाश इस रूप में डालें कि जो कार्य थे उनको प्रेरणा देने के लिए इन सबने जो प्रेरित किया, वो कैसे एक ऐसी भाव भूमिका बनी जिससे मानव से महामानव वो बन के आए।
जी। भारत रत्न महामना मदन मोहन मालवीय जी के जो संस्कार थे, जो उनका परिवार था, जो उनके पूर्वज थे, वो एक ऐसी परंपरा को बिलोंग करते थे, संबंध रखते थे, जिसने वो सब कुछ उनके व्यक्तित्व में, कृतित्व में संचयित कर दिया था, ये कह सकते हैं। जहाँ तक उनके प्रारंभिक जीवन के विषय की बात है, तो पूर्वजों से अगर हम शुरू करते हैं तो मालवा से उनका संबंध बताया जाता है।
हम्म हम्म। जी।
और मालवा में पंचगौड़ और द्रविड़ गौड़ ये दो शाखाएं थी ब्राह्मणों की। तो वहाँ के राजा ने ये कहा था कि आप दोनों में एकता हो जाए तो इसके लिए एक सहभोज में आप दोनों भागीदार हो जाए।
हम्म।
तो उसमें चूंकि इनके लोग पंचगौड़ों से संबंधित थे, वो पंच द्रविड़ों के साथ में भोजन नहीं कर सकते थे, लिहाजा उनको मालवा छोड़ना पड़ा। तो वहाँ से मालवा छोड़ करके जब ये प्रयाग में आ गए तो इनको मल्लई कहा जाने लगा।
हम्म हम्म। हम्म।
फिर इसी मल्लई को महामना मदन मोहन मालवीय ने शुद्ध करके मालवीय रूप दिया, तब से ये मालवीय नाम प्रचलित हुआ।
यानी मालवा से निकले इसलिए मालवीय कहलाए और ये इनका एक तरह से उपनाम पड़ा जो है।
जी जी। जी जी।
विशेषकर शिक्षा के लिए इन्होंने बहुत कुछ किया। ब्रजमंडल के लिए जो उनका योगदान है, अगर आप उसको थोड़ा सा प्रकाश डाल पाए तो क्या-क्या ऐसे कार्य थे जो आज भी हम उनको याद करते हैं?
ब्रजमंडल में महामना मदन मोहन मालवीय जी का जो प्रथम प्रवेश है वो 1886 में एक भारत धर्म महामंडल का आयोजन हुआ था वृंदावन में।
जी।
उस संदर्भ से उनका प्रमाण मिलता है, जिसमें उन्होंने बतौर महोपदेशक के तौर पर भाग लिया था।
हम्म। हम्म।
1886 की बात है। दूसरा उनका योगदान था कि देश की सेवा करने के लिए प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था तो उसमें बहुत सारी ऐसी सामाजिक समस्याएं खड़ी हुई थी, तो सेवा समिति की स्थापना 1917 में की थी, उसकी एक शाखा मथुरा में भी स्थापित की। ये दूसरा योगदान था।
हम्म।
तीसरा था, एक प्रसंग है, थोड़ा सा वैसा है, हंसने लायक भी है, कि गो सेवा को लेकर के वो बहुत चिंतित रहा करते थे और उनके ऐसे बहुत सारे लोग उनके आसपास इकट्ठे हो गए थे जो गो सेवा में बहुत रुचि लेते थे।
हम्म।
ऐसे ही एक गो भक्त थे हासानंद जी।
हम्म।
तो हासानंद जी एक बार जब ब्रजमंडल में आए तो वहाँ जो मथुरा वृंदावन के बीच में जो रास्ता है, वहाँ कुछ गायों के चराई को लेकर के झगड़ा हो रहा था। तो उस झगड़े को जब उन्होंने देखा तो कारण जानना चाहा तो पता चला कि ये चराई वसूल करने के लिए झगड़ा हो रहा है, गायें चरती ज़मीन किसी और की है, वही चराई देना नहीं चाहते।
हम्म हम्म। जी।
तो ये उनके मन में बहुत आहत हुए और उन्होंने कहा कि भाई ये तो मालवीय जी से कहना चाहिए। तो बीएचयू में वो गए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय उस समय बन चुका था, वहाँ पढ़ाई लिखाई भी शुरू हो गई थी।
जी।
मिलने से पहले वो क्लास में पढ़ा रहे थे मालवीय जी, तो उनका कि कृष्ण भूमि मथुरा वृंदावन, वहाँ पर गायों के चरने के लिए चराई ली जाती है और हम बड़े गोभक्त बनते हैं, तो हमारे सबके मुँह पे काली लगने वाली बात है या नहीं?
हम्म। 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 हम्म।
वहाँ से जो है प्रेरणा उठी। फिर ये हासानंद गोचर भूमि जो 900 एकड़ की ज़मीन थी, ये उसका जो है जन्म इस तरीके से शुरू हुआ है। ये दुख का विषय है कि जब भी वो आते थे ब्रज में, और ये श्री कृष्ण जन्मभूमि जो खंडहर के रूप में पड़ी हुई थी, क्योंकि 1803 में अंग्रेज़ों ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ तक आ गई थी और उसने 1815 में इस कटरा केशवदेव की भूमि को नीलाम कर दिया था।
जी जी। हम्म।
राजा पटनीमल उन्होंने इसको खरीद लिया था, ये उन्हीं के पास में थी तब तक।
हम्म।
तो उनकी बड़ी इच्छा थी कि भाई ये पुराना मंदिर है और ये लगभग ढाई सौ पौने तीन सौ साल से खंडहर पड़ा हुआ है, तो क्यों ना इसका जीर्णोद्धार कराया जाए। तो उन्होंने जुगल किशोर बिरला से कहा कि ये ज़मीन आप पहले राजा पटनीमल से खरीद लो और फिर इस पर हम जो है मंदिर बनवाएंगे।
हम्म।
1944 में घटना घटी, ये ज़मीन खरीदी गई और वहाँ से श्री गणेश हुआ। पांचवा ये है कि जोशी बाबा जी यहाँ पे एक थे, उनसे उनके बड़े अंतरंग संबंध थे। और जोशी बाबा जी बड़े भारी विद्वान थे, खासकर वेदों के।
हम्म।
तो विश्वामी घाट पर उनका मकान था, तो जब भी महामना जी आते थे जोशी बाबा के यहाँ ठहरते थे।
जी जी जी।
तो उन्होंने वैदिक मैथमेटिक्स पे कुछ कार्य कर रखा था, चूँकि वेदों में उनकी पारंगत थे।
जी जी जी।
उन्होंने उनकी वो कृति ली, बोले ये तो छपने लायक है और ये विश्व को पता चलना चाहिए कि वेदों में इतना बड़ा गणित है सर।
हम्म।
तो उनका ठीक है, आप हमें दो, हम हिंदू यूनिवर्सिटी की तरफ से इसको छपवाएंगे।
हम्म।
और उसके बाद में वो समय किताब गई, उसके बाद उनको जोशी बाबा कहते रह गए, उनको पता नहीं चला। फिर एक बार उन्होंने झुंझुला करके कहा कि मेरा रिसर्च जो किया हुआ है वेदों का वो कहाँ कब छपेगा।
हम्म।
तो उन्होंने जो कुछ संकलन किए थे हज़ारों किताबों सब में ढूंढा मालवीय जी ने, लेकिन वो मिला नहीं। तो इस बात से जोशी बाबा खिन्न भी रहे उनसे।
हम्म हम्म।
तो ये एक बड़ा उनके अंदर जो एक मित्रता का जो भाव था वो।
तो कुल मिलाकर ये कहें कि बड़ा एक अंतरंग संबंध ब्रजमंडल से मालवीय जी का रहा और जिस ब्रजभूमि को, जिस भव्य मंदिर को आज हम सब लोग जिसमें जाते हैं, दर्शन करते हैं, वो भी उन्हीं की कहीं ना कहीं प्रेरणा और उनके योगदान से ही आज खड़ा हुआ है।
जी।
शिक्षा को लेके उन्होंने बहुत कार्य किया, जिसमें सबसे जीता जागता जो उदाहरण है वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आज भी बहुत सारे लाखों जो विद्यार्थी हैं उनको एक प्रेरणा देती है। तो अपने समकालीन समय में जिन लोगों से उनका संपर्क रहा, जिन नेताओं से, जिन चूँकि समाज में उस समय भी बहुत सारे ऐसे काम थे जो छूटे पड़े हुए थे, चाहे उसमें आज़ादी की बात को लेकर के हो, चाहे शिक्षा को आगे बढ़ाने की बात हो या सामाजिक सरोकारों से लोगों को जागरूक करना हो, तो बहुत सारे ऐसे काम जो थे, तो किन किन लोगों से वो समसामयिक समय में प्रभावित हुए और किन लोगों को उन्होंने प्रभावित किया?
भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के जो जितने भी नेता थे उनमें आपस में बहुत मतभेद थे, बहुत प्रेम भी था, लेकिन उनमें महामना मदन मोहन मालवीय ही ऐसे एकमात्र नेता थे जिनके विरोधी हों या उनके मित्र हों या शत्रु हों, सब उनसे प्रेम ज़रूर रखते थे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
जैसे कि आप देखें कि महात्मा गांधी और मोहम्मद अली जिन्ना ये एक ही मतलब दो धुरे पर पहुँच गए लोग थे, लेकिन महामना मदन मोहन मालवीय के बारे में ऐसा था कि मोहम्मद अली जिन्ना उनका बड़ा आदर करते थे।
हम्म। जी जी।
यहाँ तक कि जब उन्होंने कांग्रेस छोड़ी, मदन मोहन मालवीय को छोड़नी पड़ी ये कहिए, तो उन्होंने इंडियन नेशनलिस्ट पार्टी बनाई और मोहम्मद अली जिन्ना से कहा कि भाई अब हमने कांग्रेस छोड़ दी है और नई पार्टी बनाई, आप उसमें आइए।
हम्म। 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 हम्म।
तो बोले नहीं, तुम भी वही कांग्रेस जैसा करोगे जैसा कांग्रेस ने हमें निकाला, तुम भी निकाल दोगे?
हम्म।
बोले नहीं नहीं, आप बताइए। बोले हमें अध्यक्ष बनाइए।
हम्म।
तो मोहम्मद अली जिन्ना महामना मदन मोहन मालवीय की इंडियन नेशनलिस्ट पार्टी के अध्यक्ष रहे।
हम्म।
ये बड़ी रोचक बात है।
हम्म हम्म। जी जी।
और ऐसे ही जिन्ना साहब का एक वहाँ देखिए कि जब प्रथम विश्व युद्ध हो चुका है और उसमें अंग्रेज़ जीत भी गए, तो एक अधिवेशन शिमला में हुआ, क्योंकि उस समय गवर्नमेंट दो जगह चलती थी, दिल्ली में भी शिमला में भी, जो उसका समर सेशन होता था।
हम्म।
तो वहाँ जब ओडायर साहब वो उसकी समीक्षा करने लगे युद्ध की, तो उन्होंने ये अपने वक्तव्य में बात कही कि ये जो ब्रिटिश हमारे अधिकारी थे सेना के, उनकी वजह से युद्ध जीता गया।
हम्म हम्म।
इस बात पे महामना को बहुत बुरा लगा कि ये लोग जो मर गए वहाँ पे, उनका कोई योगदान नहीं है और सारा श्रेय उनके ऊपर है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने फिर वकालत की और मोहम्मद अली जिन्ना जो है महामना मदन मोहन मालवीय के समर्थन में सदन से वॉकआउट कर गए।
हम्म। तो कहीं ना कहीं ये कहें कि उस समय की जो विचारधारा की जो लड़ाइयाँ हुआ करती थी, व्यक्तिगत तौर पे या वैमनस्य के तौर पे नहीं एक दूसरे को हम लेते थे।
ऐसे ही आप ये जैसे देखें कि महात्मा गांधी के बारे में, महात्मा गांधी तो बहुत बाद में आए, 1905 में आ रहे हैं अभी।
जी। हम्म।
महामना जी उस समय राष्ट्रीय स्तर पे छा चुके हैं, क्योंकि उनसे बड़े भी थे अठारह तो महात्मा गांधी जब पहली बार मिलते हैं तो नमस्ते नहीं किया वहाँ महात्मा गांधी ने, साष्टांग प्रणाम किया था।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म।
तो बोल हम मालवीय जी को, तो उन्होंने कहा अरे आप ये क्या कर रहे हैं?
मालवीय जी को। हम्म।
बोले नहीं नहीं, हमने लंदन में आपकी तस्वीरें देखी हैं, आपने देश के लिए जो काम किया है तो ये नमस्कार करने योग्य नहीं है, आप साक्षात देवरूप हैं, इसलिए मैं साष्टांग प्रणाम कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
और दूसरे हिंदू यूनिवर्सिटी के फॉर्मेशन में जो उन्होंने तरीका अपनाया, जन जन से धन लेकर के और इतनी बड़ी एक व्यवस्था को उन्होंने जन्म दिया, तो उसमें उनके मांगने का तरीका बड़ा बेजोड़ था। और महात्मा गांधी मजाक किए बगैर रहते नहीं थे, कहते थे कि you are the biggest beggar of India, ये उपाधि उन्होंने दी थी।
हम्म। हम्म। जी जी जी। जी।
और ऐसे ही पंडित मोतीलाल नेहरू, चूँकि अब ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि देखिए जिस साल महामना मदन मोहन मालवीय जन्म ले रहे हैं अठारह सौ इकसठ में, उसी साल रविन्द्रनाथ ठाकुर भी पैदा हो रहे हैं, उसी साल पंडित मोतीलाल नेहरू का भी जन्म हो रहा है, और एक बहुत बड़े वैज्ञानिक है प्रफुल्ल चंद्र रे, वो भी अठारह सौ इकसठ को जन्म हुआ।
हम्म। जी। मोतीलाल। हम्म। हम्म।
तो इस दौर में जरूर कुछ ना कुछ खास था कि वो, हाँ।
ऐसा रहा होगा। शर्मा जी, वैश्विक स्तर पर अगर हम महामना के योगदानों की बात हम करें तो क्या अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो किया जाना बाकी है, प्रकाश में आना बाकी है?
हाँ, ऐसे बहुत से योगदान हैं जो ठीक से याद नहीं किए गए इतिहास में। जैसे अछूतोद्धार का मसला है, जो ये पूना पैक्ट जो हुआ है अंबेडकर उसके बीच में, तो उससे पहले ये सब चीज़ें चल रही थी।
हम्म हम्म। जी जी।
तो मदन मोहन मालवीय ने गायत्री दीक्षा का एक अभियान छेड़ा और उस ज़माने में गायत्री बहुत बड़ी बात थी।
हम्म। हम्म।
तो इतना विरोध हुआ कि कलकत्ता में जिस समय वो गंगा स्नान कर रहे थे तो उन पर जानलेवा हमला भी किया गया।
हम्म।
ये एक बहुत बड़ा उनका योगदान है जो समाज में नीचे तबके के जो लोग माने जाते थे उनको बराबरी का दर्जा देने के लिए। उस
यानी एक ऐसा सूत्र हो सकता है जिसको पा करके सब बराबर के स्तर पे आ सकते हैं।
हाँ, वो पूरे विश्व के लिए है, वो सिर्फ ये, ये नहीं कि अछूतों के लिए, दुनिया के सारे लोग जो है, जो लोग भी बॉर्न हैं, जो लोग जो संसार में आए हैं, सबको द्विज होने का अधिकार है।
हम्म।
ये बहुत बड़ी घोषणा थी उस जमाने में, जो अभी भी उसको वैश्विक स्तर मिलना बाकी है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
दूसरे उसी सिलसिले में कि नागरिक उद्धार।
हम्म हम्म।
अब ये उत्तर प्रदेश में 1875 में बिहार में हिंदी लागू हो जाती है सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में, एमपी में हिंदी लागू हो जाती है सरकारी कामकाज की भाषा, लेकिन यूपी में नहीं लागू होती है।
हम्म। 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 हम्म
इस बात को लेकर उनका कि भाई यूपी में ऐसी क्या बात है कि यहाँ पे अंग्रेजी ज़रूरी है, पर्शियन ज़रूरी, वो अंग्रेजी पर्शियन भी सम्माननीय है, साथ में देवनागरी में बुराई क्या है।
हम्म। हाँ।
तो उन्होंने court characters and primary education in the provinces of Agra and Awadh एक ये दस्तावेज लिखा और अठारह सौ सत्तानवे में यहाँ के एलजी को ज्ञापन दिया, जिसके तीन साल के बाद में 18 अप्रैल 1900 को एक राजाज्ञा निकली कि जो नागरी है उसको सरकारी कामकाज की भाषा का।
हम्म।
इसमें जो महामना का योगदान है वो अभी भी गर्भ के अंदर दबा हुआ है।
जी जी। तो क्या मतलब आगे की योजनाओं में इस तरह का कुछ ऐसा मंच या कोई ऐसी कार्य योजना तैयार की जानी बाकी है जिसमें महामना के सारे कार्यों को समाहित करके एक सूत्र में या एक मंच पर ला करके हम उसको अगर रखें तो शायद जो विश्व आज जिस रूप में या देश जिस रूप में आज महामना को देखता है उसमें और एक विराट स्वरूप जुड़ जाएगा। तो ऐसा कुछ किया जाना संभव?
हाँ, सरकार ने कुछ बातें मान ली हैं, जैसे हमने टेलीविज़न सीरियल के लिए कहा कि कुछ सड़सठ सालों में इतनी धूल जम चुकी है, उस महामानव ने अपनी कोई बायोग्राफी नहीं लिखी, न लिखवाई किसी से, तो लोग इतना कुछ भूल चुके हैं और इतना कुछ देश के लिए अभी होना बाकी है कि लोग जो सोचते हैं जिन आज समाज कैसा हो, देश कैसा हो, आज लोग चिंतन करते हैं ना, ये सब ऑलरेडी चिंतन किया हुआ है, सिर्फ उसको निकालने की जरूरत।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो हमने सरकार से गुजारिश की कि एक टेलीविजन सीरियल जो है मदन मोहन मालवीय के ऊपर बनाया जाए, दूसरी बात, उन्होंने जो कुछ ज़िंदगी में किया है पचासी साल के इस जीवन काल में, उसका सबका जो है एक सीरीज़ प्रकाशित हो और वो जितना भी जैसे उपलब्ध है वो वो हो।
जी। हम्म। हम्म।
बच्चों की किताबों में उनके ऊपर एक अध्याय हो ताकि वो आने वाली जनरेशन जान सके। और ये जो नागरिक के क्षेत्र में है और ये समाज के क्षेत्र में है, धर्म के क्षेत्र में जो इनके योगदान है, इनको सब प्राथमिकता दें तो मेरे ख्याल से पूरे विश्व में एक अनूठा मैसेज जा सकता है।
कुल मिलाकर के अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है, बहुत कुछ किया जा चुका है, लेकिन समेकित रूप में उसको एक साथ लाने की अभी बहुत बड़ी आवश्यकता है। तो शर्मा जी, आप हमारे साथ आए और अपने जो अनुभव है बांटे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।